सर, देखा जा रहा है जब से विधानसभा चुनावों का ऐलान हुआ है पश्चिम बंगाल में लगातार उग्रवादी माहौल देखने को मिला है, वहाँ का मैदान जो है गर्माता हुआ नजर आ रहा है। आज देखा गया कि बंगाल में BJP की रैली में जो है पथराव हुआ, किस तरीके से देख रहे हैं आप इन सब चीज़ों को?
यह जो हो रहा है, लोगों को मार रहे हैं, जितने लोग मार रहे हैं, mamata banerjee समझ नहीं रही हैं, वह देवताओं की भूमि है।
हम्म।
बंगाल वह रविंद्रनाथ टैगोर की भूमि है, वह सुभाष चंद्र बोस की भूमि है, वह माँ दुर्गा जननी की भूमि है, वहाँ दुर्गा की पूजा होती है, शक्ति की उपासना होती है, वह बंकिम चंद्र चटर्जी की धरती है।
जी।
वहाँ से निकला है राष्ट्रगान, वहाँ से निकला है राष्ट्रगीत, वहाँ से सारे देश के जितने तराने थे देश के आज़ादी के, वह सब वहीं से निकले हैं। mamata banerjee को दिखाई नहीं दे रहे और हताशा में यह पीके है ना, पीके है के, तो पीके बर्बाद कर देगा बंगाल को। जिस तरह से कम्युनिस्टों ने बर्बाद किया, अब mamata banerjee ने बर्बाद किया। वहाँ के लोग समझ रहे हैं कि अगर बंगाल को बचाना है तो भारतीय जनता पार्टी को लाना पड़ेगा, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। इसी तरह से असम के लोग बगल में ही देख लीजिए, उबाल खाए तो कितना बड़ा तब्दीली आया, आज साफ दिखाई दे रहा है। असम एक राष्ट्रवादी सोच के तरफ बढ़ निकला है। अगर बंगाल को भी बचाना है तो असम के रास्ते पर जाना पड़ेगा और भारतीय जनता पार्टी की सरकार वहां लाना पड़ेगा।
हाँ सर, जिस तरह से आपने बात की कि वाम दलों से छीन कर उन्होंने अपनी सत्ता बनाई थी, तो अब वो वही वाम दलों और कांग्रेस को अपने साथ लाने में जुड़ी हैं कि वो उनको सीधा आह्वान दे रहे हैं कि मैदान में, चुनावी मैदान में मेरे साथ उतरो।
भाई एक फार्मूला है पीके के पास, दूसरा देश उसके पास है कुछ नहीं।
हम्म। हम्म।
पीके माने कुछ नहीं। वो जानता है कि भारतीय जनता पार्टी के विपक्ष में जितनी पार्टियां हैं उनको एक जगह इकट्ठा कर दो, सारा वोट एक जगह इकट्ठा हो जाएगा और लड़ेंगे और जीत जाएंगे। यही एक फार्मूला है, वही फार्मूला वो हर जगह ट्राई कर रहा है, वही फार्मूला वहाँ भी जाके दीदी को सिखाया है कि कांग्रेस, वामपंथी और यह तीनों लोग मिल के लड़ो। लेकिन बंगाल की जितना यह है ना, जितना फोर्स से रिएक्शन फार्मूला है ना, जितना तेज़ी से किसी चीज़ को धकेला जाता है वह उतना तेज़ी से रिएक्ट करता है। तो यह जितना तेज़ी से यह एक जगह होंगे उसी तरह से जनता सेंट्रलाइज होगी, और वह जनता जब सेंट्रलाइज होगी तो यह तथाकथित सेकुलर लोग एक तरफ हो जाएंगे और बाकी लोग एक तरफ हो जाएंगे, जो राष्ट्रवादी हैं वो एक तरफ, और लगभग स्पष्ट बहुमत नहीं, दो तिहाई बहुमत के तरफ भारतीय जनता पार्टी वहाँ बढ़ रही है।
सर, अब जिस तरह से ममता के दल के ही लोग धीरे-धीरे BJP में शामिल होते रहे हैं, वहीं mamata banerjee के भाई कार्तिक बनर्जी का बयान आता है, वो कहते हैं अब पश्चिम बंगाल से परिवारवाद और वंशवाद खत्म होना चाहिए। इस बयान को किस तरीके से देखेंगे आप?
हास्यास्पद है भाई।
हाँ।
अगर भारतीय जनता बेचैनी का एक और कारण है, अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है बंगाल में तो mamata banerjee और उनका भतीजा ये दोनों लोगों का जेल जाना तय है, इसलिए कि वह चिट फंड कंपनी से लेके और जितना वहाँ घोटाला हुआ है, जितना बंगाल को लेट कल ही देखी नहीं है। अरे कहाँ एग्जाम्पल लेने जाना, एग्जाम्पल लेने जाना है। कल को मोदी जी यहाँ से वैक्सीन भेजे थे, वहाँ किसको वैक्सीन लगा, कौन लगवाया? सारे विधायक, सारे आईएएस अफसर, सारे ममता के कार्य-, कार्यकर्ता आके जल्दी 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 वैक्सीन। कोई क्या सोच है? तो जहाँ वैक्सीन जैसी छोटी सोच के लिए वहाँ नेता आके लाइन लगवा के वैक्सीन ले छीन ले रहे हैं, तो क्या समझ रही हैं वह आम जनता के लिए जो पैसा जाता होगा वह उनके लिए काम करते होंगे? अब खुद सोचिए, बंगाल के लोग समझें, सोचें, सोचने वाली बात है। इस तरह का नीच हरकत पूरे देश में कहीं नहीं हुआ है। और बत्तीस राज्य हैं, लेकिन इस तरह के गिरे हुए मानसिकता के लोग, इस तरह के कुकर्मी लोग कहीं नहीं हैं। यह सिर्फ बंगाल का, बंगाल में देखने पड़ा, देखने को मिला है, वो भी इस mamata banerjee के कार्यकर्ताओं में देखने पड़ा है, जो जनता के लिए गया था, जो फ्रंट वॉरियर थे, जो इस देश को बचाने में, आम लोगों को बचाने के लिए अपनी जान हथेली पे लेके आज एक साल से काम कर रहे हैं, उनको बचाने के लिए मोदी जी वैक्सीन जल्दी से जल्दी खोजे भी, रिसर्च भी किए, लाए भी, करवाए भी, खुद नहीं लगवाए, लगा-, लगातार विपक्षी कहते रहे कि, लेकिन एक वैक्सीन अगर करो बारियर को लगेगा, अगर वह बच जाता है तो वह प्रधानमंत्री जी यह समझते हैं कि वह ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमसे। पच्चीस साल से सारा उद्योग बंगाल से वामपंथी खा गए, उसके बाद से ये ममता खा गई। अब लोग ऊब चुके हैं, पानी गर्दन से ऊपर बढ़ रहा है, अब डूबने की नौबत है। सबसे ज़्यादा एक बात बताइए, भारत में सबसे ज़्यादा लेबर कहाँ मिलती है? आप कहीं कंस्ट्रक्शन के फील्ड में चले जाइए, कहीं खड़ा हो जाइए, पूछिए कहाँ के लेबर हो भैया, और तो मालदा के। और जानती हैं सबसे सस्ता, सिर्फ खाने पे चले आते हैं। इस कंडीशन में ये वामपंथी और mamata banerjee बंगाल को इस लायक ला दी हैं कि आप चले जाइए किसी कंस्ट्रक्शन के फील्ड पे तो खाने के लिए मालदा के लोग खाने के नाम पे आके बारह बारह घंटा काम करते हैं। इस कंडीशन में यह देश को जानना चाहिए। इस तरह का कंडीशन जहां पैदा कर दिया जाएगा वहां के लोग ये ममता को वोट देंगे? अरे इनको तो सूली पे चढ़ा देना चाहिए। इनके भतीजा की संपत्ति देख लीजिए, चलती जरूर हवाई चप्पल पहन के हैं, लेकिन इनके भतीजे की संपत्ति जानती हैं? सारा चिट फंड और सारे घोटाले में यही लोग शामिल रहे हैं।
सर, जिस तरह से ममता के दल के लोग BJP में शामिल होते रहे हैं और BJP kailash vijayvargiya ने कहा है, इकतालीस विधायकों का दावा किया है कि वो दल छोड़कर हमारे दल में शामिल होने वाले हैं, तो क्या mamata banerjee के लिए इस विधानसभा चुनावों में जीतना मुश्किल है?
नहीं, ठीक है, वो आ रहे हैं। अगर देखिए, भगदड़ कब मचती है? जब कुछ दिखाई नहीं देता। वो तो समझ रहे हैं कि अब हम यहाँ भाजपा आ रही है, भगदड़ नेताओं का काम कर्म क्या होता है? उनको तो मलाई चाहिए, उनको तो लूटना है। सत्ता में जो रहे हैं, सत्ता में हमेशा रहना चाहते हैं।
सर, नुसरत जहान कहती हैं अगर BJP जो हिंदी मुस्लिम हिंदू मुस्लिम दंगे करवाती है, अगर BJP वहां सत्ता में आ जाती है तो मुस्लिमों की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। इस बयान को किस तरीके से देखेंगे आप?
देखिए, मैं ये देखता हूँ कि देखिए अब आ, Mamta के पास कोई काम नहीं है दिखाने के लिए। हिंदू मुसलमान या इस तरह की बातें वही करता है जिसके पास विकास की सोच नहीं होती है, उसके पास दिखाने के लिए अपना काम नहीं होता है, उसके पास अपनी कोई विजन नहीं होता है। अब दस साल काम किए हो भैया, काम पे लड़ो ना। भाजपा आ जाएगी, कहाँ से निकाल दिया है? उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार है, कितने मुसलमान निकाल दिए निकाल दिए गए निकाल दिए हैं। मध्य प्रदेश में मुसलमान हैं, कितने मुसलमान यहाँ से पाकिस्तान भेज दिए गए हैं। देश में मोदी जी थे, गुजरात में कितने मुसलमान पाकिस्तान भेज दिए गए हैं। या क्या बताना चाहते हो? इसका मतलब तुम्हारे पास कोई काम नहीं है क्या? और भारत भारतीय जनता पार्टी जितना काम करती है वो क्या पूछ के इस समय शौचालय जो बनाया जा रहा है हिंदू मुसलमान सोच के बनाया जा रहा है? जितने गैस के सिलेंडर दिए जा रहे हैं वो हिंदू मुसलमान सोच के दिए जा रहे हैं। जितने घर बनवाए जा रहे हैं प्रधानमंत्री, अरे हाँ, चूंकि आज तक जो कांग्रेस बनवाती थी ना, जो इंदिरा गांधी आवास योजना, राहुल गांधी, राजीव गांधी पेंशन योजना, जवाहरलाल नेहरू शिक्षा योजना, यह नाम से होता था। प्रधानमंत्री जी क्या कहते हैं? प्रधानमंत्री आवास योजना, समझ रही हैं? वह नाम किसी का नहीं, उस पद का, वह हाँ संवैधानिक पद है, उसके तरफ से पैसा आ रहा है। सोच का अंतर है भाई, अपना विजन नहीं है, अपनी सोच नहीं है, इसीलिए हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान वहाँ ये होगा। चूँकि वहाँ एम I am भी जा रहा है लड़ने, तो उससे दो चार परसेंट जो छिटकने की संभावना है, काम तो हुआ नहीं है। वह जा वह जाके भी पूछेगा कि मुसलमानों बताओ तुम्हारे लिए कौन सा काम mamata banerjee की हैं। तो जब भैया काम नहीं किए, वहाँ पानी नहीं है, वहाँ शिक्षा नहीं है, वहाँ स्वास्थ्य नहीं है, वहाँ कुछ भी जब प्रारंभिक वहाँ उद्योग नहीं है, कुछ भी नहीं किए हो, नुकसान ही नुकसान किए हो, तो किस मुद्दे पे लड़ोगे? तो सीधा सा फंडा है, हिंदू मुसलमान करो। भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान नहीं कर रही है, वह तो अपने कार्यकर्ताओं का और ए, सोनार बांग्ला की बात कर रही है। क्या बंगला बंगाल को स्वर स्वर्ण स्वर्ण सुंदर बना दिया जाए, स्वर्ण काल वहाँ ला दिया जाए, तो ये कितनी अच्छी बात है। एक तरफ नारा देख लीजिए हिंदू मुसलमान का, लोग कहते हैं कि भाजपा लात करती है हिंदू मुसलमान, कौन हिंदू मुसलमान कर रहा है? क्या ज़रूरत है कहने की, क्या ज़रूरत है डराने की? सिर्फ वोट के लिए डरा के वोट लोगे? अरे अपने विकास के नाम पे वोट लो ना। वहाँ भारतीय जनता पार्टी कहती है हम आएंगे तो सत्तर लाख किसानों को ये पैसा देंगे, ये सारे सारा अपना विजन इसी समय से शुरू कर दिया है। इस तरह से तुम भी अपना दस साल में जो काम किया उसके नाम पे वोट लो, क्या बरगलाने का काम कर रहे हो?